विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। हम हमेशा आपको किडनी से जुड़ी समस्या और उसके आयुर्वेदिक उपचार की जानकारी देते हैं। साथ ही हम किडनी समस्या होने पर कौन से आहार का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों का परहेज करना चाहिए, इस बारे में भी आपको बताते हैं। ऐसे एक खास विषय पर हम आज आपसे चर्चा करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किडनी के लिए अजवाइन फ़ायदेमंद है या नहीं। साथ ही इसके फ़ायदों के बारे में भी आपसे हम चर्चा करेंगे। तो चलिए अपने विषय की तरफ बढ़ते हैं, पर उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आप हमारे द्वारा दी जाने वाली जानकारी आसानी से पा सकें। किडनी शरीर का एक ऐसा हिस्सा है जिसका स्वस्थ रहना ज़रूरी होता है, क्योंकि किडनी का सही काम करना आपके शरीर के संचालन के लिए ज़रूरी है। आपकी किडनी स्वस्थ होती है तो आप स्वस्थ रहते हैं, और अगर आपकी किडनी किसी भी वजह से डैमेज होती है तो इससे आप अस्वस्थ हो जाते हैं। इसीलिए किडनी का स्वस्थ रहना ज़रूरी है। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आप अपने जीवन में कुछ बदलाव कर सकते हैं, अपनी दिनचर्या में कुछ बदलाव ला सकते हैं। जैसे अपने आहार में, अपने डेली रूटीन में आप कुछ चेंजेस करें तो आपकी किडनी स्वस्थ रहती है। चलिए सबसे पहले जानते हैं किडनी खराबी के क्या लक्षण हो सकते हैं, अर्थात ऐसी कौन सी बातें हैं जो आपको अपने शरीर में नजर आएंगी जिनसे आप ये जान सकते हैं कि किडनी खराब हो चुकी है। शरीर में रक्त की कमी होना, यूरिन में ब्लड होना, यूरिन के रंग में बदलाव होना और यूरिन में प्रोटीन की अधिक मात्रा होना, दिमागी रूप से एक्टिव ना होना, हाथ पैरों में सूजन, थकान और कमजोरी लगना, हाई बीपी रहना, नींद और भूख में कमी आना, रक्त में खराबी के कारण त्वचा में लगातार खुजली बने रहना, उल्टी जैसा मन होना, पीठ के निचले हिस्से में दर्द बने रहना, काम करते समय अधिक सांस फूलना, वजन में बदलाव आना और अक्सर सिर दर्द बने रहना, ये किडनी में खराबी के कुछ लक्षण हैं जो किडनी की समस्या को बताते हैं। अगर इनमें से आपको एक भी लक्षण अपने में नजर आता है तो इसके लिए आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इन्हें बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, क्योंकि ऐसा करना आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। अगर बात करें किडनी में खराबी आने के कारणों की तो इसके मुख्य तीन कारण होते हैं, जिसमें पहला है High blood pressure, दूसरा है डायबिटीज़ और, और तीसरा है यूरिन इन्फेक्शन। ये किडनी को डैमेज करने के मुख्य कारण होते हैं, इसीलिए किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आपको अपने बीपी को कंट्रोल रखने की आवश्यकता होती है। साथ ही मीठे का सेवन कम करें और अपने आहार में बदलाव करें। इसके साथ यूरिन रोकने जैसी आदत को बदलें, क्योंकि इसकी वजह से यूरिन इन्फेक्शन होता है जो किडनी इन्फेक्शन की समस्या को बढ़ावा देता है। बढ़ते हैं अपने विषय की तरफ और बात करते हैं अजवाइन के फायदों के बारे में। अजवाइन खाना वैसे तो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है, इसके कई फायदे भी हैं।
अगर बात kidney की करें तो ये kidney के लिए लाभदायक होता है, इससे kidney डिटॉक्स होती है और साथ ही ये स्टोन जैसी समस्या को भी दूर करता है। पर इस बात का ख्याल रखें कि जिन्हें kidney में कोई भी तकलीफ हो उन्हें इसका सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना है। अगर आप अजवाइन का पानी पीते हैं तो ये आपके शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है और साथ ही शरीर के अंदर होने वाले संक्रमण की संभावना को भी कम करता है। अजवाइन का सेवन आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बनाता है, जिसके कारण आप एसिडिटी की समस्या से बचते हैं। अजवाइन में एंटी एसिड पाया जाता है जो पेट दर्द जैसी समस्या से बचाता है। जिन्हें कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है उन्हें लस्सी के साथ अजवाइन का सेवन करना लाभदायक होता है। जिन्हें अक्सर दर्द की शिकायत होती है उनके लिए अजवाइन का सेवन लाभदायक है। जिन लोगों में कान में दर्द होता है उनके लिए सरसों के तेल में अजवाइन को गर्म करके उसका तेल कान में डालना लाभदायक होता है। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए अजवाइन काफ़ी फायदेमंद है। रोज़ाना अजवाइन का पानी पीने से शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है। इसके सेवन से शरीर की चर्बी घटने लगती है। रोज़ाना रात को ग्लास में पानी में अजवाइन भिगो कर रख दें, उसके बाद सुबह उसे उबाल लें और इसमें शहद मिलाकर खाली पेट पिएं। इससे आपका वजन आसानी से कम हो जाता है। जिन लोगों को खांसी की समस्या हो रही हो और ठीक नहीं हो रही हो तो उनके लिए अजवाइन बहुत ही लाभकारी है। आप अजवाइन को पानी के साथ उबालकर इसमें काला नमक मिलाकर इसका सेवन करें। ये खांसी जैसी समस्या से आपको तुरंत राहत पहुंचाता है। अजवाइन का सेवन अस्थमा की समस्या के लिए भी लाभदायक होता है। जिन लोगों को अस्थमा की समस्या है उनके लिए अजवाइन का पेस्ट गुड़ के साथ सुबह और शाम लेना अच्छा होता है। अगर आप अजवाइन का पेस्ट नहीं खा सकते तो आप अजवाइन के पानी में गुड़ डालकर उसका सेवन कर सकते हैं। इस बात का विशेष ध्यान दें कि इसका सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है जो कि शरीर में कुछ नुकसान भी कर सकती है, जैसे मुंह में छाले, पेट में जलन जैसी समस्या हो सकती है। इसके बाद जिन्हें कैंसर की समस्या है उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए, यह हानिकारक हो सकता है। तो ये हैं अजवाइन के कुछ फ़ायदे जिन्हें आप अपने जीवन में शामिल करें तो आप स्वस्थ रह सकती हैं। इसके साथ आप रोज़ाना व्यायाम करें जिससे आप कई सारी बीमारियों से दूर रह सकते हैं। साथ ही आप अपने जीवन में आयुर्वेद को भी जगह दें। अगर आप kidney की समस्या से जूझ रहे हैं तो आपको आयुर्वेदिक उपचार से बेहतर और कोई उपचार नहीं है। अगर आप या आपका कोई अपना kidney की समस्या से परेशान है तो इसके लिए आप karma ayurveda में संपर्क कर सकते हैं। karma ayurveda उपचार केंद्र में आपको kidney से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और ये उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। karma ayurveda उपचार केंद्र में आपको इलाज के साथ साथ आहार की जानकारी भी दी जाती है जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही आप अपने विचार और सुझाव भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप kidney की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो आप हमें WhatsApp के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता और हमारे हेल्पलाइन नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर मिलूंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।